हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर हम Binance को कैप्चर करेंगे कि Binance पे ऑर्डर कैसे लगाते हैं विथ सिंटैक्स। तो इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको एपीआई कनेक्शन बता रखा है कि Binance की एपीआई कैसे लेते हैं और उसको कनेक्शन कैसे करते हैं NextLevelBot के अंदर। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे देख लीजिए। एंड ये सेकंड पार्ट है जिसके अंदर आपको मैं एक टूल के हेल्प से सिंटैक्स जनरेट करना बताऊंगा और सिंटैक्स कैसे कैसे यूज़ करे जाते हैं वो बताऊंगा। पर जो प्रीवियस वीडियो उसके अंदर हमने एक फ़ाइल दे रखी थी जिसकी हेल्प से आप सिंटैक्स को कॉपी पेस्ट करते थे, अब उस फाइल की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप इजीली सिंटैक्स जनरेट कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं फ्यूचर के ऊपर बताऊंगा, ये मैंने फ्यूचर खोल रखा है Binance का। अगर आप नहीं जानते तो आप गूगल पर देख लीजिए Binance फ्यूचर क्या होता है, फ्यूचर ट्रेडिंग क्या होती है। और अभी के लिए हम Binance पे हैं और ये हमारी वेबसाइट है next level NextLevelBot dot com. और थर्ड, ये हमने एक चार्ट खोल रखा है जिसके अंदर BTC USDT का एक चार्ट खोल रखा है। तो आपको मैं अलर्ट्स लगा के दिखाऊंगा और अलर्ट्स में जो लगा के दिखाऊंगा आपको हॉरिजॉन्टल लाइन पे लगा के दिखाऊंगा। आप किसी भी इंडिकेटर का या स्ट्रैटेजी का यूज़ कर सकते हैं। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन पे इसलिए लगाऊंगा क्योंकि मेरा टाइम बचेगा। सिग्नल वैसे अगर मैं कोई इंडिकेटर लगाऊंगा तो सिग्नल काफ़ी लेट आएंगे, जिसकी वजह से वीडियो काफ़ी लेंथी बन जाएगी। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है, साइन अप कर लेना है। साइन अप करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर आपका यूजर नेम दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपका ये इंटरनल डैशबोर्ड है। इस डैशबोर्ड पे आपको क्या करना है, इधर लेफ्ट साइड में जाना है। लेफ्ट साइड में ये बीटा सिंटैक्स है, इस पर राइट क्लिक करके इसे न्यू टैब पे ओपन कर देना है। न्यू टैब पे ओपन करोगे तो सिंटैक्स जनरेट बॉक्स है। तो अब आपको क्या करना है, किसी भी ऑर्डर बनाना है। ये जितने भी आप यहाँ पर नाम देख रहे हो इन सभी ब्रोकर या एक्सचेंज के ऑर्डर यहाँ पर जनरेट बना करे जाते हैं। तो आपको अपने लिए क्या करना है, आपको Binance पे क्लिक करना है। जैसे आप Binance पे क्लिक करोगे आपके सामने एक्सचेंज टाइप आएगा कि आप Binance एक्सचेंज पे काम करना चाहते हो, Binance मार्जिन पे काम करना चाहते हो, Binance फ्यूचर पे। हम तीनों चीज़ें सपोर्ट करते हैं Binance की और आप इन तीनों पे ऑर्डर लगा सकते हो। तो अभी के लिए हम Binance फ्यूचर पे लगाएंगे तो हम इसे खोलेंगे। जैसे इसे खोला तो ये आपसे पूछ रहा है कि इस इस टाइप के ऑर्डर है, मार्केट ऑर्डर है, लिमिट ऑर्डर है, कैंसिल ऑर्डर है, क्लोज पोजीशन है, फुल्ली एल्गो है, ऑर्डर विथ टीपीएसएल है, फुल्ली एल्गो में विथ टीपीएसएल है, स्ट्रैटेजी है। अभी वन बाय वन मैं आपको एक एक करके इन सब के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले हम मार्केट ऑर्डर जनरेट करते हैं। तो हम मार्केट पे क्लिक करेंगे, ये हमसे ट्रेडिंग सिंबल पूछ रहा है तो हम डाल देते हैं BTC slash USDT, ये हमने सिंबल डाल दिया। उसके बाद क्वांटिटी पूछ रहा है, मैं डाल देता हूँ zero point zero zero one. हम इधर परसेंटेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि मेरे पास अगर सपोज मानिए एक हज़ार डॉलर है और इधर मैंने 50 डाला तो 50% मतलब मेरे पोर्टफोलियो का 50% ये यूज़ करेगा। तो आप इस चीज़ को देख लेना। अभी के लिए मैं क्वांटिटी डाल रहा हूँ, परसेंटेज पे सेलेक्ट नहीं कर रहा। उसके बाद पूछ रहा है भाई क्या करना चाहते हो, बाय करना चाहते हो, सेल करना चाहते हो, it's mean long करना चाहते हो, शॉर्ट करना चाहते हो।
तो हम लॉन्ग करना चाहते हैं। जैसे हमने लॉन्ग करा, यहाँ जनरेट बटन आया, इसे हमने क्लिक करा। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ये कोड जनरेट हो गया। आपको इसको यूं सेलेक्ट करके कॉपी करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, आपको इस बटन पे कॉपी पे क्लिक करना है, कॉपी हो जाएगा और यहाँ सक्सेसफुली आ जाएगा। अब आपको इधर TradingView पे जाना है और आपको वो इंडिकेटर के अंदर अलर्ट्स लगाना है। मैं अभी इंडिकेटर नहीं ले रहा, इसलिए मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ। इस पर राइट क्लिक करता हूँ, ऐड अलर्ट करता हूँ और इधर जाके मैं इस कोड को पेस्ट कर देता हूँ एज ए। और अभी TradingView ने एक न्यू फीचर दे दिया है कि आप इसको नाम भी दे सकते हो अलर्ट्स को। तो मैं इसे अलर्ट्स को नाम दे देता हूँ लॉन्ग। आप कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने लॉन्ग का नाम दे दिया और इस पुराने वाले अलर्ट्स को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो मैंने लॉन्ग का नाम दे दिया, इसे नेम जो दिया है वो लॉन्ग दे दिया, आप कुछ भी दे सकते हो वैसे। और एक चीज मेन है, यहाँ पर वेबहुक यूआरएल ऐड करना होता है, इसके बगैर आपका ऑर्डर नहीं जाएगा। तो इस चीज का ध्यान रखिए, जो आप लास्ट में वेबहुक यूआरएल ऐड करते हो बाय डिफॉल्ट सभी अलर्ट्स में आता है, तो मेरा पहले से ऐड है इसलिए इसमें शो हो रहा है। आपको अपने डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ पर Binance वेबहुक लिखा है, आपको इसको कॉपी करके ऐड नहीं करना है, ये टाइटल है, काफी लोग इसे कॉपी करके ऐड कर देते हैं। आपको इस बटन पर क्लिक करना है, जैसे इस बटन पर क्लिक करोगे आपका वेबहुक यूआरएल कॉपी हो जाएगा, आपको उसको ला के पेस्ट कर देना है यहाँ पर। अभी क्या करते हैं, अभी हम इसे सेव कर देते हैं। जैसे हम सेव करेंगे यहाँ पर लॉन्ग नाम से एक अलर्ट्स बन गया हमारा। और अगर आप यहाँ पर देखोगे हमारी कोई भी पोजीशन ऑन नहीं है, मतलब आप पोजीशन में देखोगे जीरो पोजीशन। अब मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ। अभी के लिए एक कंडीशन क्या है, जैसे ही कैंडल इस लाइन पे टच करेगी तो हमारा ऑर्डर लग जाएगा, पर हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम उस कैंडल को वहां तक जाने दें, तो इसलिए हम इसको कैंडल को इस लाइन को, हॉरिजॉन्टल लाइन को कैंडल के फ्रंट पे रख देंगे। जैसे ही फ्रंट पे रखेंगे यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आ गया। अगर आप यहाँ जाके देखोगे तो यहाँ ऑर्डर आ गया। कितने से आया, पॉइंट जीरो वन क्वांटिटी से आया। अच्छा, एक चीज का और मैं बता दूं, जो लेवरेज आप यहाँ सेट करोगे बाय डिफॉल्ट वो लेवरेज उठाएगा। मेरी बाय डिफॉल्ट जो लेवरेज थी वो क्रॉस पे थी और जो लेवरेज सेलेक्ट कर रखी थी वो मैंने ट्वेंटी एक्स सेलेक्ट कर रखी थी। जैसे आपको पता है बिटकॉइन के अंदर अगर आप बीटीसी यूएसडीटी में काम कर रहे हो तो one one twenty five x तक आप लेवरेज ले सकते हो, पर मैंने ट्वेंटी एक्स ले रखी है। तो इस तरीके से इनने क्रॉस के अंदर ये ऑर्डर लगा दिया। I hope आपको पता चल गया होगा। ये मैंने आपको मार्केट ऑर्डर दिखाया है। अब आ जाते हैं हम दोबारा सेंटेक्स पे, इसे क्लोज करते हैं और हम इस पे दोबारा क्लिक कर देते हैं। सेंटेक्स फिर से वैसे हो गया। अब मेरे को किसी ऑर्डर को क्लोज करना है, कोई पोजीशन है उसे क्लोज करने के लिए, जैसे आपकी कोई इंडिकेटर है, इंडिकेटर के अंदर आपने कोई लाइन या कोई ट्रिगर बना रखा है, जब वो ट्रिगर हो आपकी पोजीशन क्लोज हो जाए तो उसके लिए आप इसका यूज करोगे। आप इस पर क्लिक करोगे क्लोज पोजीशन, और क्लोज पोजीशन पे जाने के बाद आपको ट्रेडिंग सिंबल ये ऑप्शनल दिखा रहा है। ऑप्शनल इसलिए दिखा रहा है कि अगर आप इसे डायरेक्ट ऐसे जनरेट कर दोगे तो आपके पास जितनी भी पोजीशन है फ्यूचर के अंदर वो सारी की सारी क्लोज कर देगा। पर अगर आप पर्टिकुलर नाम देना चाहते हो कि मैं इस चीज को क्लोज करना चाहता हूं, जैसे कि मैं दे देता हूं, आपके कैपिटल स्मॉल कैसे भी दे दीजिए इसके अंदर, B T C U S USDT। अब मैंने नाम दे दिया कि पर्टिकुलर मेरे को इसी सिंबल की पोजीशन क्लोज चाहिए। तो अगर मेरे पास 10 पेयर भी हैं, मतलब BTC भी है, रिपल भी है, इथेरियम भी है, तो ये उसमें से जो पोजीशन क्लोज करेगा वो BTC की करेगा। मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद दोबारा TradingView पे जाता हूँ और इधर जाने के बाद मैं क्या करता हूँ, एडिट कर देता हूँ इसे और दूसरे इसको ये दे देता हूँ। अभी के लिए हमें टैग का यूज नहीं करते, हम लिख देते हैं टैग, आप इसमें कुछ भी लिखते रहिएगा। तो मैंने टैग लिख दिया। अभी आप देखोगे मेरी एक पोजीशन ऑन है। अब मैं इसे जानबूझ के ट्रिगर कराता हूँ। कैंडल के फ्रंट पे इस लाइन को रख देंगे, थोड़ी देर में ये ट्रिगर हो जाएगी, यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आ गया और आप इधर देखोगे ये पोजीशन क्लोज हो गई। इस तरीके से क्लोज पोजीशन काम करती है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। हम दोबारा इस पे जाएंगे, इसे क्लोज करेंगे, इस पे दोबारा क्लिक करेंगे। अब हम लिमिट ऑर्डर दिखाते हैं आपको। लिमिट ऑर्डर के लिए आप लिमिट ऑर्डर पे क्लिक करोगे, यहाँ नाम दोगे, मैं BTC, BTC and slash USDT कर देता हूँ। USDT quantity में लेना चाहता हूँ zero point zero one, zero point zero one और क्वांटिटी में 0.01 लेना चाहता हूं। अब ये पीआर क्या है, मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर दूं। पीआर वो है जब आपकी कोई भी चीज ट्रिगर होती है TradingView पे, उस टाइम हम लेटेस्ट प्राइस गेट करते हैं कि उस टाइम उसका क्या लेटेस्ट प्राइस चल रहा है। एज एग्जांपल आपका बिटकॉइन ट्रिगर हुआ और उसका प्राइस चल रहा है दस हजार डॉलर और आप चाहते हो कि जब दस जब आप भी इसकी स्ट्रैटेजी ट्रिगर हो आपकी पचास डॉलर नीचे जो करंट प्राइस है उससे पचास डॉलर नीचे आपकी बिड लग जाए। एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं फिफ्टी डाल देता हूँ। आप यहाँ परसेंटेज भी सिलेक्ट कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट ले लेगा। अभी मैं परसेंटेज सेलेक्ट नहीं करता, लॉन्ग सेलेक्ट कर देता हूं, जनरेट कर देता हूं। कोड जनरेट होने के बाद ये सिंबल आ गया हमारे पास, इसे हम कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हम दोबारा TradingView पे जाएंगे और यहां पर जाने के बाद हम अपना अलर्ट्स बनाएंगे। आप जितने मर्जी अलर्ट्स बना सकते हो, ये डिपेंड आपके प्लान पे करता है। और आपको अगर कोई प्रॉब्लम होती है TradingView का प्लान लेने में तो आप इसका ट्रायल यूज़ कर सकते हो। और ट्रायल के लिए बस आपको पेपल का अकाउंट चाहिए और आप इसका एवरी मंथ ट्रायल ले सकते हो डिफरेंट डिफरेंट मेल आईडी से। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है हमारे TradingView ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो। वहाँ पर हमारे पास एक यूजर है जो आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में TradingView का ट्रायल प्रोवाइड करा देंगे। एवरी मंथ उनसे आप ट्रायल ले सकते हो। अभी के लिए मैं इसे क्लोज सेव करता हूँ। सेव करने के बाद आप यहाँ देखोगे तो ओपन पोजीशन के अंदर मेरा कोई भी पोजीशन नहीं है। अभी जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर मेरी एक पोजीशन आ जाएगी जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने इसे ट्रिगर कराया तो अगर आप देखोगे यहाँ पर मेरी एक पोजीशन आ गई और इसका पूरा ये शो नहीं कर रहा, हाँ ये सॉरी ये प्राइस शो कर रहा है कि हमारा अमाउंट जो था इतना था। इस तरीके से आपकी लिमिट ऑर्डर में बिड लगेगी। अब लिमिट ऑर्डर की जो बिड होती है वो क्लोज नहीं होती, वो कैंसिल होती है क्योंकि ये पेंडिंग ऑर्डर है। तो इसको कैंसिल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अगर आप चाहते हो ये कैंसिल हो तो आप इस कैंसिल पे क्लिक करोगे और वैसे जैसे मैंने आपको पहले बताया था अगर सिंबल डालोगे तो वही चीज को कैंसिल करेगा, अगर डायरेक्ट विदाउट सिंबल जनरेट कर दोगे तो सबको क्लोज कर दे, कैंसिल कर देगा। तो अभी हम सिंबल के साथ कोड जनरेट करते हैं, सिंटैक्स जनरेट करते हैं और कॉपी करा, दोबारा इधर गए और इधर जाने के बाद हमने इसे ट्रिगर कराया। मैं एक और लाइन ले लेता हूँ रेड कलर की, जिससे मेरे को ईजी हो जाए, बार बार चेंज करने ना पड़े। तो मैं ये लाइन ले रहा हूँ। एक चीज़ का याद रखना, मैं अभी वेबहुक यूआरएल नहीं डाल रहा क्योंकि मेरा बाय डिफॉल्ट जितने भी अलर्ट्स क्रिएट करूंगा वेबहुक यूआरएल आएगा। आपको क्रिएट करना एक बार डालना पड़ेगा, एक वन टाइम डाल दोगे, जो लास्ट टाइम डाला वो शो होगा। तो ये देखिए अभी हमारी पोजिशन है। अब मैं इसे कैंसिल ऑर्डर से कैंसिल कर रहा हूँ, तो ये मैं कैंसिल करता हूँ। जैसे मैं कैंसिल करूंगा ये ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। ये अलर्ट सा हुआ और अलर्ट्स होने के बाद हम इधर जाएंगे तो ये ऑर्डर अभी कैंसिल हो जाएगा। तो अभी तक ये ऑर्डर कैंसिल नहीं हुआ, थोड़ा सा वेट करते हैं किस वजह से नहीं हुआ। तो एक बार सिंटैक्स देख लेते हैं कि हमने कुछ गलत तो नहीं डाला। तो यहाँ सॉरी, हमने है ना क्या करा, क्लोज का कोड बना दिया, ये कैंसिल का है ही नहीं, हमें कैंसिल पे जाना था, कैंसिल का यहाँ से बनेगा। अब जनरेट करते हैं, अब ये आप देख सकते हो कैंसिल कैंसिल लिखा है। तो हमने क्लोज करा तो कोई पोजीशन है ही नहीं, तो क्लोज कैसे करेगा, तो हमें तो कैंसिल करवाना है ऑर्डर क्योंकि हमारा लिमिट ऑर्डर। तो हमने कैंसिल का सिंटैक्स डाला और फिर से देखते हैं, यहाँ पर अभी आप देख सकते हो पोजीशन है और मैं इसे जानबूझ के ट्रिगर करा देता हूँ। जैसे ट्रिगर कराऊंगा साइड में अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आ गया, आप देख सकते हो, और ये कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से कैंसिल ऑर्डर काम करता है। तो I hope आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से क्या चीज़ काम करती है। अब दोबारा मैं आता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ। मैंने आपको मार्केट ऑर्डर बता दिया, लिमिट ऑर्डर बता दिया, कैंसिल ऑर्डर बता दिया, क्लोज पोजिशन बता दी। अब आ जाते हैं fully algo. What is fully algo? तो फुल्ली एल्गो क्या है, मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं। आपके पास कोई प्रीवियस पोजीशन है तो और आप चाहते हो जब भी आपका अलर्ट्स आए प्रीवियस पोजीशन को क्लोज करे और नई पोजीशन ऐड करे। अगर है तो क्लोज करे, अदरवाइज नई पोजीशन तो ऐड करे। इसे फुल्ली एल्गो कहा जाता है। एज एग्जांपल आपने कोई बाय सेल का इंडिकेटर TradingView पे ऐड कर रखा है और आप चाहते हो जब बाय का सिग्नल आए तो बाय कर ले, जब सेल का सिग्नल आए तो बाय की पोजीशन को क्लोज करे और सेल की पोजीशन डाल दे। इसे कहते हैं fully algo. As example के लिए अभी हम क्या करते हैं, हम एक कोड जनरेट करते हैं। फुल्ली एल्गो पे क्लिक करा, यहां पर नाप डाला BTC slash USDT, quantity डाली हमने 0.001, ये एग्जाम्पल के लिए कर रहा हूं मैं आपके लिए। बाय डाला, जनरेट कोड करा, ये फुल्ली एल्गो का कोड जनरेट हो गया। एज एग्जाम्पल के लिए अब हम क्या करते हैं, अब हम एक कोड, ये बाय का कोड है तो मैं बाय का कोड इसके अंदर डाल देता हूं, इधर लिख देता हूं लॉन्ग, आपको जिससे अलर्ट्स का पता लग जाए। और ऐसे ही मैं दोबारा इधर जाऊंगा और इधर अब सेल का कोड बनाऊंगा और इसे लिख देता हूं शॉर्ट। कॉपी करा मैंने और इस अलर्ट्स को बना देता हूं शॉर्ट नाम से। तो इधर मैं डाल देता हूं शॉर्ट और इधर ये डाल दिया। अब ये करेगा क्या, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, पहले मैं इसे सेव कर दूं, यहां से क्लियर कर दूं ये, जिससे मैं आपको दिखा सकूं। अभी हमारे पास कोई भी पोजीशन नहीं है, तो ये क्या करेगा, जैसे ही ऑर्डर ट्रिगर होगा ये पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा, पर पोजीशन तो है ही नहीं तो ये क्लोज नहीं करेगा, खाली नई पोजीशन ऐड कर देगा बाय की। एज एग्जाम्पल के लिए मैं दिखाता हूँ, जैसे मैं ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आया और आप देखिए यहाँ पर ये एक क्वांटिटी इनने ऐड कर दी, एक लाख सतोशी से इनने एक बाय की पोजीशन ऐड कर दी और पुरानी पोजीशन थी नहीं तो इसलिए काटी नहीं। अब जैसे ही मैं सेल का ट्रिगर कराऊंगा तो ये क्या करेगा, पुरानी पोजीशन को क्लोज करेगा, it's mean old position को क्लोज करेगा एंड न्यू पोजीशन ऐड करेगा। तो ये देखिए लॉन्ग की पोजीशन को क्लोज करेगा ट्रिगर होके और सेल की पोजीशन डाल दी। अब जैसे ही बाय का ट्रिगर होगा, जो आपके इंडिकेटर के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, दोबारा जब बाय का ट्रिगर होगा तो ये क्या करेगा, आपकी शॉर्ट की पोजीशन को क्लोज करेगा और लॉन्ग की पोजीशन डाल देगा। ये लॉन्ग की पोजीशन यहाँ आने वाली आ गई। इस तरीके से इसे कहते हैं फुल्ली ऑटोमेशन। पुरानी पोजीशन को क्लोज करना, ओल्ड पोजीशन को क्लोज करना, न्यू पोजीशन ऐड करना। आई होप आप समझ रहे होंगे मैंने क्या बताया। अब आ जाते हैं सिंटैक्स पे। तो मैंने ये पांचों चीजें एक्सप्लेन कर दी आपको। अब आ जाते हैं ये market order, limit order, cancel order, close order, fully algo, ये पांचों चीजें एक्सप्लेन हो गई। अब आ जाते हैं ऑर्डर विथ टीपीएसएल, मतलब अगर आप चाहते हो कि जो ऑर्डर आप लगा रहे हो उसके साथ टीपी और एसएल भी लगे, मतलब टेक प्रॉफिट और एसएल भी लगे, तो आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर सिंबल का नाम डालना है। मैं डाल देता हूँ बीटीसी स्लैश यूएसडीटी। क्वांटिटी वही लेंगे हम जो शुरू से ले रहे हैं, जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन, एक लाख सतोशी। अब मेरा स्टॉप लॉस क्या है, मेरा स्टॉप लॉस पचास रुपए, पचास डॉलर का है और जो टेक प्रॉफिट है वो मेरा सौ डॉलर का है। ठीक है जी, मैं लॉन्ग करना चाहता हूं। अब ये क्या करेगा, ये आपकी पोजीशन लगा देगा। पर मैं यहाँ पर एक चीज आपको बताऊंगा, उस चीज को आपको ध्यान से सुनना है। एज एग्जाम्पल के लिए मैं दिखा देता हूं। मैंने ये लगाया, सेव करा। सेव करने के बाद पहले मैं ये ऑर्डर क्लोज कर देता हूं जिससे मैं आपको दिखा सकूं। ये मार्केट ऑर्डर इसे मैं क्लोज कर देता हूं, इधर कोई भी पोजीशन नहीं रही। मैंने मैनुअल क्लोज करा है क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता था, और मैं इसे ट्रिगर कराता हूं। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा तो आपको देखिएगा क्या होगा। इधर पहले तो हमारी एक क्वांटिटी बाय हो गई और यहाँ पर पेंडिंग ऑर्डर में दो ऑर्डर लगा रखे हैं, एक स्टॉप मार्केट, एक स्टॉप मार्केट टेक प्रॉफिट। तो इनने क्या कर रखा है कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इनने जो प्राइस चल रहा है उससे पचास डॉलर नीचे इनने अपना स्टॉप लॉस लगाया और सौ डॉलर ऊपर इनने टेक प्रॉफिट लगाया। और यहाँ पर कहीं भी मेंशन नहीं है क्वांटिटी। एक चीज का ध्यान रखना, जब आपका take profit stop loss hit होगा तो आपकी ये चीज रह जाएगी, पर ये चीज रहने से आपका कुछ नहीं होगा। जब ये ट्रिगर होगी तो इट्स मीन आपका कुछ भी मतलब आ, सेल नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। बस यहाँ पर जैसे आपका स्टॉप लॉस हिट होगा तो ये पोजीशन जो भी होगी, इधर जितनी भी पोजीशन होगी, जितनी भी क्वांटिटी है, फुल की फुल क्लोज कर देगा। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और जो दूसरा जो इसकी लैग रह जा रही है वो ऑटोमेटिक जब ट्रिगर होगी अपने आप ही उस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा क्योंकि आपकी पोजीशन पहले से क्लोज हो गई। बट गलती से यहाँ पर कोई पोजीशन है और दूसरी लेग ट्रिगर होती है, देन आपकी ये पोजीशन क्लोज हो जाएगी। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है। तो इस तरीके से टीपी और एसएल के साथ ऑर्डर लगाते हैं। आप इसको एक दो बार चेक करोगे लाइव मार्केट में, आपको आइडिया लग जाएगा। अभी के लिए मैं ये कैंसिल कर देता हूं। ये मैंने कैंसिल करा और पोजीशन को क्लोज कर देता हूं। ये मैंने क्लोज करा। तो अब मैंने आपको काफी सारी चीजें बता दी हैं।
और अब आ जाते हैं हम इसके लास्ट चीज पे। तो यहाँ पर है फुल्ली एल्गो विद टीपीएसएल। तो मैंने फुल्ली एल्गो आपको बताया था, पुरानी पोजीशन को क्लोज करता है, न्यू पोजीशन ऐड करता है, वो चीज है। प्लस इसमें टीपी और एसएल भी लगा सकते हो जो ऑफिशियली TradingView ने दे रखा है, तो वो टीपीएसएल भी आप लगा सकते हो। वैसे ही जैसे अभी हमने इसमें टीपीएसएल डाला था, स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट, सेम वैसे ही डालना है। इसको मैं स्किप करता हूँ, इसको नहीं दिखाता। अब आ जाते हैं स्ट्रैटेजी पे। इसके लिए मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा, बट अभी के लिए आपको एक चीज समझा देता हूँ स्ट्रैटेजी है क्या। स्ट्रैटेजी वो है, TradingView पे दो टाइप के इंडिकेटर होते हैं, एक स्ट्रैटेजी होती है, एक स्टडी होती है। स्टडी वो होती है जिसे आप इंडिकेटर कहते हो, जिसमें आप पर्टिकुलर अलर्ट्स लगा सकते हो, आप किसी भी चीज का अलर्ट्स लगा सकते हो अगर आपने कस्टम अलर्ट्स बना रखे हैं। बट स्ट्रैटेजी वो होती है जिसके अंदर आप बैक टेस्टिंग करते हो और बैक टेस्टिंग करते हो और उसके अंदर आप कोई भी अलर्ट्स स्पेसिफिक फाइल नहीं लगा सकते, मतलब पर्टिकुलर अलर्ट्स नहीं लगा सकते। वो बाय पे भी अलर्ट्स करेगा, सेल पे भी अलर्ट्स करेगा, स्टॉप लॉस टेक प्रॉफिट है उस पे भी अलर्ट्स करेगा। तो उस चीज के लिए अगर आप स्ट्रैटेजी यूज करते हो तो उस चीज के लिए हमने सिंटैक्स बनाया। अभी के लिए इससे वो करने की कोई भी जरूरत नहीं है, आ, मतलब इसके ऊपर मैं पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा जिससे आपको थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching this video and bye.